नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल जॉब इन्फॉर्मेशन में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, झारखंड सरकार की तरफ से एक बड़ी फैसला लिया गया है दोस्तों कि सभी स्कूल कॉलेज कोचिंग सेंटर जो है एक मार्च से जो है स्टार्ट किया जाएगा दोस्तों। और यह फैसला बहुत ही बड़ी है दोस्तों आज के कोरोना काल के डेट में दोस्तों। देखिए दूसरा न्यूज़ हम लोग बात करेंगे दोस्तों कि जल संसाधन विभाग में जो है 400 पदों पर रिक्तियाँ, ऐसे पदों की रिक्तियाँ जो है 900 से ऊपर है, लेकिन 400 पदों पर सरकार ने स्वीकृति दी है। शायद 400 पदों पर पहले यह वैकेंसी आएगी दोस्तों। और अगला न्यूज़ देखेंगे दोस्तों, जेपीएससी न्यूज़ दोस्तों। चलिए दोस्तों, इस न्यूज़ को देखने के लिए आप लोग बने रहें दोस्तों। वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर लीजिएगा दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें लेटेस्ट अपडेट के लिए दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, हेमंत सरकार ने खुद कल जो ट्वीट किए हैं दोस्तों, ट्विटर के माध्यम से यह चीज़ बताए हैं कि सभी सरकारी कार्यालय में शत प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य, सभी कॉलेज और संसाधन में लगी रोक समाप्त, एयरपोर्ट पर कोविड सैंपल लेने की व्यवस्था हो, आठवीं नौवीं ग्यारहवीं की कक्षा मार्च से शुरू और जुलूस पर रोक रहेगी अभी जारी जारी सरकार। तो ये यह जो है पूरा नोटिस अभी हम लोग देखेंगे दोस्तों। ये जो है सरकार ने जारी किया है दोस्तों, सरकार की तरफ से क्या क्या खुलने वाला है क्या क्या नहीं। देखिए, दिनांक एक तीन दो हज़ार एक से नामांकित गतिविधियों की अनुमति दी गई है। ठीक है, निम्नांकित गतिविधियों की दी गई अनुमति। सभी सरकारी कार्यालय में शत प्रतिशत उपस्थिति, रोस्टर प्रणाली समाप्त, बंद व्यवस्था में हॉल की क्षमता, देखिए बंद व्यवस्था में हॉल की क्षमता जो है पचास प्रतिशत तक व्यक्तियों की एकत्रित होने की अनुमति, खुली जगह में अधिकतम सौ एक हज़ार व्यक्तियों की एकत्रित होने की अनुमति, जुलूस पर रोक रहेगी, आठवीं नौवीं ग्यारहवीं की खोलने की कक्षा जो है खोलने की अनुमति, अभिभावकों की अनुमति अनिवार्य होगी, अभ्यर्थियों की उपस्थिति अनिवार्य नहीं होगी। मतलब ये है कि वो अभ्यर्थी स्कूल जाए ना जाए मतलब नहीं रहेगा, समझे ना, यही बोलने का इसका मतलब है। अभ्यर्थियों की अनुपस्थिति जो है अनिवार्य नहीं होगा। उच्च शिक्षा संस्थान, कॉलेज, पॉलिटेक्निक इत्यादि को खोलने की अनुमति, यूजीसी के दिशा निर्देश का अनुपालन करने की हेतु करते हुए हेतु विश्वविद्यालय निर्णय लेने हेतु प्राधिकृत, मतलब सभी उच्च शिक्षा संस्थान जो है खोले जाएंगे। कोचिंग सेंटर संस्थान खोलने की अनुमति, जितने भी कोचिंग सेंटर सेंटर है सभी को खोलने की अनुमति दी गई है। सभी ट्रेनिंग संस्थान यथा आईटीआई, स्किल डेवलपमेंट सेंटर इत्यादि खोलने की अनुमति, पचास प्रतिशत क्षमता पर सिनेमा हॉल खोलने की अनुमति। तो ये सब चीज़ें दोस्तों खुल रही है। और साथ में ध्यान रखिएगा, आंगनबाड़ी भी, आंगनबाड़ी को भी खोलने की अनुमति दी गई है। तो दोस्तों चलिए हम लोग दोस्तों अगला न्यूज़ देखते हैं।
तो देखिए दोस्तों, ट्विटर में जो है यह न्यूज़ जो है डिस्कस किया गया था जल संसाधन विभाग में जो वैकेंसी आ रही है दोस्तों, ठीक है, इसके बारे में जो ट्विटर में डिस्कस किया गया था दोस्तों। तो चलिए हम लोग देखते हैं इस न्यूज़ को। देखिए, झारखंड सरकार के अंतर्गत जल संसाधन विभाग में इस समय कार्यरत कनीय अभियंता की कुल संख्या जो है बारह सौ चौवालीस है, टोटल काम कर रहा है। झारखंड सरकार के अंतर्गत जल संसाधन विभाग में इस समय कार्यरत कनीय अभियंता असैनिक के स्वीकृति पदों के लिए कुल संख्या एक दो हज़ार एक सौ इक्यासी है, ठीक है। झारखंड सरकार के अंतर्गत जल संसाधन विभाग में इस समय कार्यरत कनीय अभियंता असैनिक रिक्त पदों की कुल संख्या देखिए नौ सौ सैंतीस है, टोटल नौ सौ सैंतीस रिक्त पद है, जिसमें से बोल रहा है कि झारखंड सरकार के अंतर्गत जल संसाधन विभाग में कनीय अभियंता असैनिक में रिक्त पदों को भरने के लिए झारखंड कार्मिक विभाग को अधियाचना भेजी गई है और कनीय अभियंता की कुल संख्या जो है चार सौ है, मतलब ये चार सौ पर निकल पद जो चार सौ पदों पर वैकेंसी निकल सकती है दोस्तों, क्योंकि झारखंड सरकार जो है करिए ये अधियाचना जो भेजी गई है। तो चलिए दोस्तों अगला न्यूज़ देखते हैं हम लोग आज का। अगला है देखिए दोस्तों, जेपीएससी की तरफ से बड़ी खबर आ रही है कि जेपीएससी एग्जाम आवेदकों के लिए अच्छी खबर है कि उपयुक्त व अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा जाति प्रमाण पत्र भी अब चलेगा। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, उपयुक्त व अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा जो जाति प्रमाण पत्र बनाया जाता है दोस्तों आरक्षण लेने के लिए, तो उसका जो है अब अब जो है उपयुक्त अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा भी जाति प्रमाण पत्र चलने लगेगा दोस्तों। ठीक है, तो यह मतलब मान्य हो गया है, अब पहले यह नहीं था लेकिन अब यह मान्य किया गया है। तो दोस्तों चैनल में बने रहने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।